अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट यहां पर वी आर ओल सेट फॉर दो फॉर्स्ट बॉल इसी के साथ वाइड के साथ शुरुआत मज्जू ने बाय तो रोक लिया लेकिन रन चुराने में बाय चुरा लिया है टीम फैंसी के दोनों उपनर्स ने अच्छा तालमेल अच्छी रनिंग बिना किसी गेंद के दो रन और यहां पर उमदा श्ट्रोक अच्छी फिल्डिंग प्रमित की एक और वाइड बॉल पहली गेंद के बाद स्कोर है चार रन एक और वाइड गेंद यहां पर काफी दूर लेक्ष्टम से नई गेंद के साथ थोड़ी सी प्राब्लम हो रही है ग्रिप करने में एक बॉल पाँच रन और यह स्कोर लेक्ष की दिशा में मोड दिया है कश्य अपने उम्दा शुरुआद यहां पर सिंगल्स और एक्स्ट्रास के साथ दो गेंदों के बाद छे रन बोर्ड पर स्कोर और यह फिर से एक अच्छा लीव गोईन ना भाई का दो गेंदों के बाद साथ रन यहां पर उम्दा गेंद अंदर आई थोड़ा सा लेट केले लेकिन फिर भी सिंगल्स चुराने में काम्याब एक अच्छी शुरुआद मिली है फैंजी गों तीन गेंदों के बाद आठ रन हवा में गेंद और बहुत बड़ी सफल था यहां पर अटेक करना चाहते थे कश्यप इस गेंद को पहली विकेट बड़ा जटका फैंसी को कश्यप चंदे पवेलियन लोटते हुए एक्स्ट्रा से कीदी शुरुआद लेकिन कमबैक अच्छा नेट का सपोर्ट बैच मेंने में धरमेश उर्फ दमुडा दमुडा आ चुका है बैटिंग पर और यह गैप में थी गेंद अच्छी फील्डिंग वहाँ पर बाउंडरी पर अमन की पाँच गेंदों के बाद स्कोर है नौरन तीन गेंदी स्कोर था आट रन दो गेंदों में एक विकेट और एक सिंगल आया है एक अच्छा कमबैक यहाँ पर भाविल का लास्ट बॉल के लिए अमपायर का इशारा वाइड बॉल अच्छी लीव गोविंदा भाई की पाच बॉल दस रन स्कोर आगे बढ़ता हुआ एक और एक्स्ट्रा ऐसा लग रहे है एक वाइड के बाद अपनी ले थोड़ी सी मिस कर रहे हैं भाविल और यह रन आउट का मौका अच्छा कवर पहली ओवर की समावती पर स्कोर है बारा एक और बारा एक विकेट के नुक्सान पर बारा चुका है अमन और यह उम्दा गेंद यहाँ पर लेफ्ट आम राउंड से करन मजेट यह जो की कीपर है उनको कोई मौका नहीं बाय में एक अतिरीक्त रन स्कोर आके बढ़ता हुआ तेरा ऐसा लग रहा है मज्जू को लग रहा था कि श्ठम्स जाके गेंद को लग जाएगी यह बहुत ही उम्दा गेंद यहाँ पर लेट खेला लेकिन रन चुराने का मौकान है अच्छी फिल्डिंग यहाँ पर बहुत ही बढ़िया बॉलिंग कर रहे है आमन तीन गेंदों पर सिर्फ एक रन कर्च किया है रन की गती को स्लो कर दिया है थोड़ा सा और यह फिर से अंदर आती हुई गेंद इस बार सिंगल लेने में कामयाब गोविन भाई एक दशम्द चार ओवर के बाद स्कोर है चौदारन इस पार हावा में गेंद और यह बाविल की डाइविंग कैच बहुत ही उम्दा कैच यहाँ पर लॉंगाउन की दिशा में भाईविल की गुद प्लेयर्स अल्वेस कॉंट्रिबूट इन दे फिल्ड मैं फ्रेंड दिस इस वाट भाविल है शोन अच्छी गेंद बाजी प्रेशर बन रहा था और धरमेश ने एक बड़ा हीट लगाने की कोशिश की लेकिन सफल नहीं हो पाई और इस बार आखरी गेंद पर गोविन अभाई का करार आप रहार बहुत ही उम्दा स्ट्रोक के साथ दो ओवरों की समाप्ती पर स्कोर है बीस रन बहुत ही उम्दा स्ट्रोक दो ओवर बीस रन बहुत है करन मजेटिया मज्जू उर्फ करन मजेटिया हावा में गेंद और मीत नागड़ा का कैच यहाँ पर मीड़ ओफ की दिशा में पहली गेंद पर सफल था हाँ मीत मीत नागड़ा प्रदीब भाय आ चुके है वल्ले बाजी का क्रम समालने टू पॉइंट वान ओवर्स ट्वेंटी राइट हैंड़ बैच्मेन और यह थोड़ी सी दूर रही गेंद वाइड वाल का इशार अंपायर का एक और वाइड टू पॉइंट वाइन ट्वेंटी टू अंपायर का वार्निंग है प्लीज बॉल टैम पर ना कीजिए बहुत ही उमदाश शॉट यहां पर बहुत ही उमदाश ट्रोक दो गेंदों के बाद स्कोर है तेईस एक और वाइड यहां पर स्कोर आगे बढ़ता हो आज चौबीस एक और वाइड एक्स्ट्राज हेल्प नहीं कर रहे है तो गेंदों के बाद स्कोर आगे बढ़ता हुआ पच्चीस एक और वाइड यहां पर अच्छी लीव कर रहे है प्रदीप और यह अच्छी गेंद यहां पर अच्छा कमबैक मज्जूगा पीट किया बल्लेबास को आगे आगे खेल दिया है गैप में गेंद एक ही रन के साथ संतोष करना पड़ेगा च्छार गेंदों के बाद स्कोर है 27-2 टू गो बहुत ही उमदा स्ट्रोक बैक फूट से ओफ साइड की दिशा में मोड दिया है सिंगल चुरा लिया है फिर से definitely dealing in singles but they are pushing their scoring rate with the extras और ये बहुत ही उमदा reverse sweep यहाँ पर तीन ओरो की समापती के बाद score है 29 तीन ओवर ट्वेंटीनाइन दिविया जप्पी आ चुके हैं बॉल इंक्रीज पर गोविन्दा भाई जो की ओपनिंग आये थे अभी तक खड़े हैं कुछ बड़े शॉट्स डेफिनेटली लगाना चाहेंगे अपने बल्ले से फैंसी को एक बड़े स्कोर की तरफ आकरशित करने के लिए अंपायर का इशारा नो बॉल नो प्लस वन टोटल टू स्कोर हो चुका है तीन ओरों के बाद थर्टी वन फिर से नो बॉल स्कोर बत्तीस इस बार अच्छी फील्लिंग अपनी बॉलिंग के एक गेंद के बाद यहाँ पर उम्दा स्ट्रोक टायरेक्ट हीट अंपायर का इशारा आउट अच्छा थ्रो यहाँवर वरुन बद्रा का जॉइन टोनर का कॉंट्रिब्यूशन रन आउट के रूप में एक बड़ी विकेट चटका दे हुए वरुन बद्रा जॉइन टोनर आफ टीमोजी बड़ी विकेट यहाँ पर विनए आ रहे हैं बल्ले बाजी का क्रम समालने अब दो गेन दो के वाद स्कोर है 32 अच्छी गेन थी एक और अच्छी गेन अंदर आ रहे है बैच्मेन को बीट कर रहे हैं एक्स्ट्रास के साथ शुरु आध लेकिन अच्छी comeback यहाँ पर तिविया जप्पी की तीन गेंदों के बाद 32 और अमपायर का इशारा फिर से आउट यह वरुन का back-to-back run-out contribution बहुत ही खुश उनकी टीम उनसे ओनर लीडिंग फ्रॉम दा फ्रेंट चार गेंदों के बाद स्कोर है 32 एक बहुत ही अच्छी ओवर पनपती हुई OG के लिए की 5 ओवर अब तक तो रन-out ने थोड़ा सा रनों की लएको रुका दिया है तीम फैंसी के लिए वाइड बॉल अमपायर का इशारा स्कोर हो चुका है 33 शरद आ चुके हैं एक और वाइड वाइड प्लस वाइड टोटल टू स्कोर हो चुका है 35 थर्टी फाइव अमपायर का फिर से इशारा वाइड बॉल स्कोर हो चुका है 36 चार गेंदों के बाद 36 विकेट जरूर ली है दो विकेट मिली हैं लेकिन और यह अच्छी गेंद यहां पर अमपायर का कोई शारा नहीं पांची गेंद हुई है शारद एक और गेंद शेश है इस ओवर में नो बॉल लेकिन इस बार सेल्फ आउट नो में रन मिलेगा विकेट मिलेगी बॉल भी काउंट होगा चार ओरों की समापती पर 37 37 है स्कोर 37 आखरी ओवर बची है इस पहली इनिंग की इस ट्रोक यहां पर स्कोर आगे वड़ता हुआ 44 वाइड बॉल अंपायर का इशारा स्कोर हो चुका है 45 45 चार गेंदे बची हैं एक और फुल टॉष रिजल्ट था सेम कंजिकेटिव शिक्स तीन गेंदो के बाद 51 बहुत ही उम्दा स्ट्रोक प्ले यहां पर ओपिनिंग बल्ले बास अपनी लेक अपूरा फायदा उठाते हुए गोविन भाई और इसी के साथ नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर चले गए हैं 52 और यह सेल्फ आउट श्ट्राइक देना चाहते थे गोविन भाई को बैक फूट से खेला पांच गेंदों के बाद 55 रने स्कोर आकरी गेंद बची है ओनर आ गए हैं विकी भाई मैंसी एलेवन के और ओनर वर्सीज ओनर की यह बैटल में प्रमित ने उनकी विकेट ले लिए लेकिन एक अच्छा स्कोर 52 का एक अच्छा स्कोर टार्गेट है 53 52 का स्कोर टार्गेट है 53 53 53 53 MRPL Season 1 Day 3 Group D की पहली मैच Team OG और Team Fancy के बीच इसमें OG ने गेंद बाजी करने का फैसला किया दा 53 का यह टार्गेट Team OG के लिए चौथी ओवर के बाद थोड़ी सी गेम रुक सी गई थी लेकिन आखरी ओवर में दो बड़े हीट लगा के गोविना भाई ने अपनी टीम को एक सम्मान जनक स्कोर की तरफ अग्रसर कर दिया और एक टार्गेट रख दिया है 53 का पांच होरो में टीम OG के लिए पहली मैच कोई भी टोर्नमेंट की जीतना जरूरी होता है हर एक टीम के लिए कॉन्फिदेंस बूस्टिंग होता है और रुद्रांच के ओनर अमीद बाजी आ चुके हैं किरन भाई आ गहे हैं बोलिंग पर किरन भाई किरन भाई किरन भाई बैट्समेंट भाविल और चप्पी और भाविल जेन वाइड वाल का इशार आमपायर का वाइड नहीं है डॉड वाल के साथ शुरुवात अच्छी शुरुवात और बैट से खाता खोलते हुए यहां पर दो गेंदों के बाद एक रन और योगी भाई आ चुके यहां पर बैट को गदा की तरह पकड़ते हुए बहुत अच्छी गेंद यहां पर तीन गेंदों के बाद एक रन उमदाश शुरुवात तीम फैंसी के लिए किरन भाई की और यह विकी के हाथ में गेंद उमदा फिल्डिंग यहां पर ओनर की कवर्स के रीजन में और यहां पर अच्छा कॉल पाच गेंदों के बाद एक रने स्कोरुवात यह पिच का सपोर्ड बहुत ही उमदा गेंद बाजी की रन भाई की पहली ओवर में सिर्फ एक ही रन कर्श किया है बहुत ही किफाई ती ओवर दोनों बल्ले बाजों को प्रेशर में डाल दिया है पाच ओवर में 53 का टारगेट अब चार ओवर में 52 है उमदा गेंद बाजी पहली ओवर बहुत बढ़िया टीम फैंची के लिए बहुत ही किफाई थी ओवर शुरुवात बहुत ही अच्छी अगास बहुत ही उमदा और यहां पे दूसरी ओवर के लिए आ रहे हैं बाबू राइट आम राउंड से बाबू मुर्तुजा उर्फ बाबू और यह फॉर्चून फेवरिंग दब्रेव ऐसा लगा विकेट जाएगी डारेक नेट पर लगेगी लेकिन लक ने भाविल का साथ दिया एक बाल दो रन और यह प्रेशर टेलिंग उन दा बैट्समेन देविया जप्पी की बड़ी विकेट यहाँ पर एक दशम्र दो गेंदों के बाद दो रन और यह बहुत ही उम्दा श्ट्रोक पहली गेंद पर छक्का जड़ दिया है जॉइंट ओनर प्रमीद गोसर ने बहुत ही उम्दा श्ट्रोक प्ले यहाँ पर अच्छा शॉट वन पॉइंट री आट रन और इस पर प्लेस करने की कोशिश लेकिन प्लेस्मेंट गलत ओफसाइड नेट पर लग गई गेंद एक दशम्र चार ओवर के बाद आट रन पे दूसरा जटका यहाँ पर बहुत यह उम्दा गेंद बाजी की शुरुवाद हुई है टीम फैंसी के लिए दो विकेट चटकाली है मुर्तुजा ने इस ओवर में एक धीमी शुरुवाद लेकिन टैलेंट की कोई कमी नहीं टीम होजी के बल्ले बाजी के क्रम में अमन आ चुके हैं वाइड के साथ उनका वेलकम किया है स्कोर आगे बढ़ता हुआ नौरन एक और वाइड स्कोर दस लेफ्ट हैंडेड बल्ले बाज अमन साइड चेंच और ये हवा में और बहुत ही उम्दा रीले केच बहुत बड़ा विकेट यहाँ पर अमन का पहली गेंद को छे रनों के लिए मोडना चारे थे मिड विकेट की दिशा में लेकिन उम्दा रीले केच यहाँ पर जॉइंट एफ़र्ड वहाँ पर दोनों फिल्डर्स का धमुडा का रीले पकड़ा शरत ने बहुत ही उम्दा केच बहुत ही जोरदार पकड़ बना ली है फैंसी ने इस मैच पर 1.5 over 10 runs for the loss of 3 big wickets तीन बड़े जटके बाभू ने दे इस ओवर में ओजी को और यहाँ पर मयंग उम्दा फिल्डिंग यहाँ पर रधीप भाई की मयंग सिंगल चाहते थे लेकिन अच्छा हुआ नहीं निकले रिस्की रन हो जाता दो वर 10 run दरकार है 43 runs की 18 गेंदों में बॉलिंग पर आचुके हैं मिलिंद कर दो कि अपता है कर दो कर दो कि अपता है कर दो कि वर दो अगली ओवर के लिए मिलीन तैयार एक सम्माण जनक शुरुवात फैंसी को अच्छी गेंद बाजी पहली दोनों ओवर में और ये एज लगी है हवामे थी गेंद घूमती हुई गेंद ऐसा लग रहा है भाविल को के मिस आउट कर गए हो अच्छे यह इन चंद से लेख वो लूटि बढ़ अब दूसरी गेन के लिए मिलिन तयार और ये बैक फूट से उटा दिया है उम्दा श्ट्रोक यहाँ पर भाविल का पहला चक्का और लगाउट में जोरदर चियर इमोजी का यहाँ पर वाइड बॉल थोड़ा सा प्रेशर मिलिन पर स्कोर आगे बढ़ता हुआ शत्रा तीसरे बॉल पर सिंगल के जाद स्कोर आगे बढ़ता हुआ आटरा कि दो दशमलत तीन गेंदों के बाद एचीन रॉंच अठरा कि बहुत ही उम्दा गेंद यहाँ पर बीट किया मयंक को कट पे और यह बैक फूट से उटा दिया है मयंक ने बहुत ही उम्दा श्ट्रोक छे रनों के साथ इस ओवर में दोनों बलने बाजों ने एक-एक बड़ा हीट लगाया है थोड़े से प्रेशर में होंगे मिलिन लेकिन कमबैक करना चाहेंगे पाच गेंदे 24 रन वन टुगो अंपायर का इशारा वाइड बॉल पाच बॉल पच्छीस आखरी गेंदी सोवर की और उम्दा गेंद यहाँपर बीट किया फिर से पारा गेंदे 28 रनों की दरकार 28 रिक्वाइड अफ 12 दिलिवरीज बहुत ही अच्छी शुरुवात शराद आ चुके हैं बॉलिंग करने के लिए 28 रिक्वाइड तीन ओवर की समाप्ती पर स्कोर है 25 ट्वेंटी फाइव बारा में 28 की रिक्वाइड अच्छीस आच्छीस की रिक्वाइड और ये पहली गेंद पर करारा प्रहार उम्दा श्ट्रोक भाविल का कॉन्फिदेंस बूस्टिंग इड ओजी ओजी डगाउट मेरे ओजी तीम ओजी डगाउट मेरे प्लीज एक बॉल 31 स्कोर फुल टॉस हाथ में गेंद बहुत बड़ी विकेट यहाँ पर अच्छी कोशिश थी दो गेंदों पर दो हिट लगाने की कोशिश कश्यप ने अच्छे जे गेंद को रीड किया उठा दिया और बहुत ही बड़ी विकेट चटका लिए यहाँ पर टीम फैंची ने शरत का कमबैक पहले गेंद पर छेट दूसरे गेंद पर भाविल को शलता कर दिया पाविलियन की ओर दो गेंद को बाद स्कोर है 31 पाईस रनों की दरकार दस गेंदों में थोड़े से नाखुश भाविल उल्टाउस गेंदी एलिवेशन नहीं मिल पाया मज़ूर्फ करन मजीटिया आ गएं क्रीश पर और ये पहली गेंद पर दुआदार स्ट्रोक करन मजीटिया का ब्यूटिफुल शॉट ओवर लॉंग ओन एक्सिलेंट जज्जमेंट अफ दिलिवरी स्कोर अगे बढ़ता हुआ 37 इट्स विकेट 6 नाव फ़र्स त्री दिलिवरीज और यहां पर ग्राउंड स्ट्रोक सीथा फील्डर के हाथ में अच्छा कमबैक बॉलर का अच्छी फील्डिंग यहां पर 37 आठ गेंदों में 16 रनों की दरकार है और मज्जू तैयार हावा में गेंद अच्छी फील्ड वहां पर रन आउट का मौका नहीं साथ गेंदे 16 रनों की दरकार शरत की अच्छी कमबैक दोनों डिलिवरीज दोनों डॉट बॉल्स और ये वाइड बॉल बहुत ही अच्छा लिव क्लोज वाइड था यहां पर अच्छी गेंद स्कोर 38 हावा में गेंद इन फील्डर के बीच सिंगल चूराने में कामयाब स्कोर आगे बढ़ता हुआ 39 छे में चौदा की दरकार पहली मैच ग्रूप डी MRPL सीजन वन डे थ्री की आखरी ओवर में जाती हुई गोइंग टू बी अ थ्रिलर अफ अ मैच छे गेंदे चौदा रंध धरमेश वर्सिस करन होगा ये मैच अप नहीं ऐसा लग रहा है प्रदिब भयारे नहीं धरमेश भयारे छे गेंदों में 14 रंधों की दरकार है धरमेश वर्सिस मज्जू राइट आम राउंड से प्रदिब भाव प्रदिब भाव और ये बहुत ही बड़ी विकेट पहली गेंद पर मज्जू की विकेट चटकाली है धरमेश भाई नहीं और ऐसा लग रहा है गेम स्विंग हो गई है तीम फैंसी की तरफ पाँच गेंदे चौदार अंट स्टिल न आउट ओव टो आउट फैंसी की तरफ अफिन देटीट की तो एंसी की तरफ पाईश भाई आचू कें क्रीस पर मनीश भाई मनीश भाई और मयंग भाई की जोडी झाल झाल थ्रीलर आफर मैच पाँच गेंदे चोड़ा रन और ये गेंद थोड़ी सी दूर वाइड बॉल का हिशार अमपायर का फिर से एक वाइड आस पारा रनों की दरकार है पाँच गेंदों में अब स्कोर हो चुका है फॉर्टीवन फिल्ड में चेंज और ये हावाव है गेंद दो फिल्डर के बीच लेकिन अच्छा स्टॉप वाहाँ पर बाउंडरी पर कैच था लेकिन एक रन्ज चुराने में काम्याब चार गेंदे एक ग्यारा रनों की दरकार स्कोर हो चुका है फॉर्टीटू 11 रिक्वाइड उफ फॉर 10 तू टाई हवा में गेंद और ये दो रनों की दरकार है कीपर को थ्रो अंपायर के डिसिजिएन के लिए रूके है तीन गेंदे दस रन एक अब एक लंबा गेम मुश्किल लग रहा है बहुत बहुत ही उम्दा थ्रो यहां पर फैंची के ओनर विकी का इस रन आउट में उनका बड़ा कॉंट्रिब्यूशन तीन गेंदों में दस रनों की दरकार है अब तीन गेंदे दस रन अच्छा स्ट्रोक यहां पर लेकिन दो गेंदों में नौ रनों की दरकार है अब बड़े हिट्स बड़े हिट्स चाहिए और किरन भाई बहुत उम्दा चीर करते हैं अपनी टीम को फिल्ड पर यहां पर उम्दा ओवर की दी उन्होंने पहली ओवर एकी रन खर्श किया दा और अंपायर का कोई शारा नहीं सिर्फ बाय में एक रन मैथेमेटिकली जीच चुकी है फैंसी 11 यह मैच एक गेंद में 8 रनों की जरूरत है अब जीतने के लिए है हावा में गेंद और यहां पर मुर्टुजा भाई का कैच उम्दा मैं ए अफ दॉमेच प्लीस अगली मैच है अगली मैच है नहीं आप भाई आप भाई आप भाई आख भाई बहुत यह अच्छी शुरुवात यहां पर फैंसी 11 के लिए पहली मैच में जीत रजिस्टर करके विकी बहुत खुश 32 दाथ दिखा रहे कोलगेट की स्माइल शक्ती 11 और ओजी टॉस के लिए तैयार Group D की दूसरी मैच Team Shakti 11 वर्सिस Team OG MRPL Season 1, Day 3 का दूसरा मैच का तॉस कमिएप Pramit कॉल कर रहे Heads is the call It's ahead, OG again have won the toss Foto ले ले प्लीज OG ने तॉस जीत कर Balling करने का फैसला गिया है OG OG won the toss and elected to field ह्कल स्ङół मैच मेची प्लीज हए 6 झाल झाल